हेलो एवरीवन, मैं MITHUN SINGH स्वागत करता हूँ आप सभी का। आशा करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। SAINIK SCHOOL से रिक्रूटमेंट आई है, जैसा कि आप इमेज में यहाँ से देख सकते हो। ये SAINIK SCHOOL की इमेजेस आपको दिखाई दे रही होगी। देखिए रिक्रूटमेंट जो आई है उसकी पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। देखिए जब आप ऑफिशियल वेबसाइट पे आओगे और लेटेस्ट न्यूज़ सेक्शन वाले में देखोगे तो आपको सारी जानकारी यहाँ से मिल जाएगी। बाय द वे ये पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे भी अवेलेबल करा दिया जाएगा, जिसका लिंक आपको नीचे कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स दोनों जगहों पे टेलीग्राम चैनल का लिंक दे दिया गया है, तो आप वहां से हमारे साथ कनेक्ट कर सकते हो। दूसरी बात, मैं हमेशा कहता हूं आप अपने डिस्ट्रिक्ट और स्टेट का नाम जरूर मेंशन करें, ताकि जब भी आपके डिस्ट्रिक्ट या स्टेट से रिक्रूटमेंट आती है या आपके ज़िले के आसपास से रिक्रूटमेंट आती है तो आप वहाँ पे जॉब कर पाओ, चाहे वो प्राइवेट हो, गवर्नमेंट हो या किसी भी तरह का स्कूल हो, चाहे वो पोस्ट कॉन्ट्रैक्चुअल हो या फिर एडहॉक बेस पे हो या परमानेंट हो। तो आसपास में जॉब करने से फ़ायदा ये होगा ना कि आपके ट्रांसपोर्टेशन चार्ज कम लगेंगे, बाहर में रेंट आपका बच जाएगा और घर में रहने से और भी सौ तरह के फ़ायदे हैं। तो चलिए फ़िलहाल नीचे कमेंट करके आप लोग अपने ज़िले और स्टेट का नाम जरूर लिखोगे। तो देखिए ऑफिशियल वेबसाइट पे जैसे ही आप आओगे तो मैंने आपको कहा ना नोटिफिकेशन वाले सेक्शन में आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। या फिर देखो यहाँ पे जो पट्टी चल रही है ना, यहाँ से भी आपको दिखे जाएगी कि क्या-क्या जानकारियाँ आई हुई है। पीजीटी के लिए रिक्रूटमेंट आई हुई है और नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए भी रिक्रूटमेंट आई हुई है। दोनों आप एक बार चेकआउट कर लेना। देखिए यहाँ से पीजीटी कॉन्ट्रैक्चुअल एडवर्टीजमेंट आपको दिख रहा होगा। इसके अलावा वैकेंसीज जो है वेरियस पोस्ट यानी कि अलग-अलग पोस्ट के लिए भी रिक्रूटमेंट आई है। तो फिलहाल हम लोग पीजीटी वाले पे ही फोकस करेंगे कि कौन-कौन सी वैकेंसी आई हुई है। तो पहले देखिए पीजीटी पोस्ट के लिए English, physics, chemistry, bio, mathematics सबके लिए एक-एक रिक्रूटमेंट आई हुई है। सैलरी की बात करें तो पैंसठ हज़ार रुपये पर मंथ आपको यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा। इसके अलावा कंप्यूटर साइंस की भी रिक्रूटमेंट आई हुई है। और ये जो वैकेंसीज़ है ये रेगुलर, कॉन्ट्रैक्चुअल या फिर टेम्प्रेरी टाइप की होती है। यहाँ अगर आप देखोगे तो इन्होंने स्पष्ट रूप से लिख रखा है कि ये कॉन्ट्रैक्चुअल वैकेंसी है, यानी कि ग्यारह महीने या फिर ये हो सकता है कि इस टर्म को आगे भी बढ़ा दें, हो सकता है कि नहीं भी बढ़ाएं। अब देखिए क्या-क्या ज़रूरी जानकारी है अप्लाई करने के लिए क्या करना होगा। वेबसाइट पे आपको जाना है, ये देख लो आप, स्क्रीनशॉट चाहो तो ले सकते हो। और ऑफलाइन मोड में आपको अप्लाई करना है। ऑफलाइन मोड में अप्लाई करने का क्या तरीका है, कैंडिडेट जितने भी उनके परसेंटेज हैं जिन टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएशन में, सबकी फ़ोटोकॉपी आपको करा लेनी है, सेल्फ अटेस्टेड कर देना है और उनको सबमिट करना है। साथ में फ़ोटोग्राफ जो है, दो फा-, जो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोग्राफ होते हैं वो भी आपको ले, ले, जो है ये यहाँ पे सबमिट कर देना है। Candidate must submit self address. देखिए जो आपका एड्रेस है वो इन्वेलप पे ट्वेंटी सेवन रुपीज़ का डाक टिकट आपको चिपका कर अपना एड्रेस जो है लिखकर भेज देना है। एक्चुअली एक इन्वेलप भी आपको यहाँ पे डाल देना है। पाँच सौ रुपये का जो है नॉन रिफंडेबल जो डिमांड ड्राफ्ट है यानी कि डीडी है वो आपको बनाना है। और ओबीसी कैटेगरी, जनरल कैटेगरी के लिए पाँच सौ रुपये है, ढाई सौ रुपये है एससी और एसटी कैटेगरी के लिए। ब्रांच कोड भी इन्होंने दे रखा है, एसबीआई में ही ये पैसे निकलेंगे। और यहाँ से देख लो, प्रिंसिपल SAINIK SCHOOL झुंझुनू के नाम से आपको बनाना है। झुंझुनू से आपको पता चल चुका होगा कि यह रिक्रूटमेंट कहाँ से आई है, राजस्थान से। और इसकी जो लास्ट डेट है वो रखी गई है दो जून, यानी कि you have a more than sufficient time, आपके पास काफ़ी समय है, आप अप्लाई कर सकते हैं। एग्ज़ाम कैसे होगा? ओनली शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट को जो ये बुलाएंगे, स्किल टेस्ट, रिटन टेस्ट और इंटरव्यू लिया जाएगा। स्किल टेस्ट यानी कि आप पढ़ाने में कैसे हो, इंटरव्यू से आपके पर्सनैलिटी की जानकारी ली जाएगी। टी ए डी ए जो है नहीं दिया जाएगा, ये तो स्वाभाविक सी बातें हैं। तो ये जानकारियाँ थी यहाँ से। ये रिक्रूटमेंट आई है SAINIK SCHOOL झुंझुनू राजस्थान से। अपने डिस्ट्रिक्ट और स्टेट की जानकारी के लिए नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन कर दें अपने ज़िले और स्टेट का नाम। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों तक के साथ जो है साझा करें, शेयर करें और पहली बार चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाइएगा। Thank you so much.